Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. SSC MTS 2024 के लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं। किस प्रकार से आपको पूरा फॉर्म भरना है मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एक बार देख लीजिए और अपने फॉर्म को भर लीजिए। एक सवाल बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कि हम Post Preference कैसे दें, क्या-क्या सावधानियां हमें बरतनी चाहिए। तो इस वीडियो में बात होगी Post Preference कैसे देना है, बिल्कुल डिटेल में, कोई डाउट आपका नहीं रह जाएगा इस वीडियो के अंत तक, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर इस वाले पेज पर जहाँ एडिशनल इन्फॉर्मेशन टू देनी है, ठीक है, वहाँ पर आपसे पूछता है Post Preference, ठीक। यहाँ पर आपको सभी पोस्ट के प्रेफरेंस फिल करने होते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको सभी बॉक्सेस में प्रेफरेंस डालना होगा। Filling all the boxes is mandatory, ठीक है। कोई भी बॉक्स यदि आपने खाली छोड़ दिया तो फिर जब आप यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो ये नेक्स्ट होगा ही नहीं, ठीक है। यदि आपको कोई प्रेफरेंस नहीं देना है, कोई बॉक्स खाली छोड़ना है, तो आपको उसमें एक्स टाइप कर देना होगा, ठीक है। एक्स टाइप कर देंगे फिर आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। लेकिन मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा, मेरी आपको ये राय रहेगी कि आप एक्स टाइप ना करके पूरा Post Preference अपना दे दीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर दिया है, ठीक है। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ आगे भी बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहले आपको दोस्तों देखने को मिलेगा यहाँ पर कोड्स, किस पोस्ट का क्या कोड है, ताकि आप प्रेफरेंस अपना दे सकें। तो यहाँ पर आपको पता है कि जो विज्ञापन जारी हुआ है इसमें दो प्रकार के पद हैं, एक हवलदार का है और एक एमटीएस का है। तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जिसमें देख सकते हैं मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी एमटीएस और हवलदार, दो प्रकार के पद हैं। लास्ट डेट है इकतीस जुलाई, उससे पहले आप फॉर्म भर लीजिएगा। एग्जाम आपका अक्टूबर से नवंबर के बीच में कराया जाएगा। पदों की संख्या आप देख सकते हैं एमटीएस का चार हज़ार आठ सौ सत्तासी और हवलदार का तीन हज़ार चार सौ उनतालीस। तो ये दो प्रकार के यहाँ पर पद हैं। सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि आप एमटीएस पोस्ट में इंटरेस्टेड हैं, आपको एमटीएस चाहिए या हवलदार चाहिए। और दूसरी चीज़ आपको देखनी है रीजन, जॉब का लोकेशन, आपको किस स्टेट में या किस रीजन में जॉब अपना चाहिए। ये दोनों चीज़ें पहले आपको डिसाइड करनी होगी, उसके बाद आप अपना Post Preference देंगे, फिर आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। जैसे मान लीजिए मैं गोरखपुर का रहने वाला हूँ, तो मुझे यूपी जॉब लोकेशन चाहिए, जाहिर सी बात है फर्स्ट प्रेफरेंस मेरा यूपी ही रहेगा। उसके बाद मैं आसपास के रीजन को या जो बेहतर जगह होगी उसको मैं Post Preference के रूप में दूंगा। तो पहले मैंने डिसाइड कर लिया जॉब का लोकेशन, अब दूसरा मुझे डिसाइड करना है एमटीएस या हवलदार, ठीक है। तो मेरा पहला प्रेफरेंस है एमटीएस, ठीक। तो इस प्रकार से आपको डिसाइड करना है अपने अकॉर्डिंग। हवलदार के लिए आपको पता है कि फिजिकल वगैरह भी है, वॉकिंग भी है, तो यदि आप फिजिकल और ये वॉकिंग वगैरह कर लेते हैं तो ही जाकर आप हवलदार को शुरुआत के प्रेफरेंस में डालिएगा। यदि आपकी हाइट ही कम है तो फिर हवलदार में आप सेलेक्ट हो ही नहीं पाएंगे, तो प्रेफरेंस में पहले डालने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम लोग कोड्स। जैसे यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि MTS Uttar Pradesh के लिए कोड नंबर 25 है। अब मेरा पहला प्रेफरेंस MTS है और दूसरा कि मुझे जॉब लोकेशन यूपी में चाहिए, तो मैं सबसे पहले प्रेफरेंस अपना डालूंगा कोड नंबर 25, ठीक है। तो आपको सिंपली यहाँ पर ये जो बॉक्स है इसमें पहले वाले बॉक्स में 25 टाइप कर देना है, 25 सिंपली आपको यहाँ पर टाइप कर देना है और कुछ इसमें करने की आवश्यकता नहीं है। देखिए मैंने यहाँ पर 25 टाइप कर दिया। उसके बाद अब MTS में ही मान लीजिए यूपी तो मैंने डाल दिया पहले पर, अब यूपी के बाद मुझे कौन सा लोकेशन चाहिए, कौन सा मेरे नज़दीक है और कौन सा बेहतर है। तो यूपी के बाद देखिए दिल्ली है, MTS दिल्ली बेहतर जगह है, बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं है, तो मैं सेकंड प्रेफरेंस डालूंगा 20। देखिए यहाँ पर मैंने 20 डाला हुआ है। इसके बाद फिर दिल्ली के बाद मैं देखूंगा कुछ और भी रीज़न, जैसे अब उत्तराखंड यहाँ पर है 22, ठीक है, बहुत दूर नहीं है, बेहतर जगह है, अच्छा लोकेशन है, तो मैं तीसरे नंबर पर MTS उत्तराखंड डालूंगा। तो इस प्रकार से आपको डालना है। जैसे मान लीजिए कि आपके लिए लोकेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पद MTS मिल जाए या हवलदार मिल जाए, तो ऐसे में आप पहले पर MTS यूपी डाले थे तो दूसरे पर आप हवलदार लखनऊ डाल सकते हैं, क्योंकि लखनऊ में फिर आपको इसी रीजन में जॉब मिलेगी और इसका कोड नंबर 23 है, ठीक है। बात को आप अच्छे से समझिएगा। और एक बात और आप ध्यान रखिएगा कि MTS के साथ स्टेट दिया हुआ है, देखिए MTS Bihar, MTS Uttar Pradesh, लेकिन हवलदार के साथ रीजन है, जैसे हवलदार कोलकाता यहाँ पर है, वेस्ट बंगाल नहीं है। और यहाँ पर हवलदार के साथ डिपार्टमेंट भी है, जैसे हवलदार ये कस्टम में है कोलकाता में, और ये हवलदार आपका CGST Ranchi में है, और देखिए कोलकाता में भी हवलदार CGST का है। तो आपको लोकेशन के साथ डिपार्टमेंट भी देख लेना है कि किस डिपार्टमेंट में ये पद है और इसके हिसाब से फिर आप अपना प्रेफरेंस देंगे। मान लीजिए कोई कोलकाता का ही छात्र है और उसको कोलकाता में ही जॉब चाहिए, फर्स्ट प्रेफरेंस उसका यही है। फिर आप हवलदार और MTS में डिसाइड कर लेंगे। उसके बाद फिर हवलदार CGST Kolkata, हवलदार कस्टम कोलकाता और फिर MTS West Bengal, इन तीनों को फिर आप प्रेफरेंस में पहले रखेंगे अपने अकॉर्डिंग, कौन सा आपको पहले पर रखना है, कौन सा दूसरे पर, कौन सा तीसरे पर। तो मुझे आशा है कि आप चीज़ों को अच्छे तरीके से समझे होंगे। और फिर शुरुआत में आप अच्छे से लोकेशन, जॉब, डिपार्टमेंट सब देखकर भरिएगा। लास्ट में जाते जाते यदि सारी चीज़ें, सारे पोस्ट और लोकेशन आपके इंटरेस्ट में नहीं है, दूर हैं, तो भी खाली छोड़ने से बेहतर है कि पूरा आप इसको फिल कर दीजिए। 11 से कोर्स की शुरुआत है, ठीक है, आप यहाँ पर देखिए 11 से कोर्स की शुरुआत है और ये 72 तक जाता है। तो लास्ट में आप रैंडमली कुछ भी भरकर पूरा ये फिल कर दीजिए, क्योंकि जो भी आप बॉक्स छोड़ देंगे, मान लीजिए आपने एक बॉक्स छोड़ दिया, इसका मतलब आपने कोई इसमें से एक ऑप्शन नहीं भरा, और मान लीजिए कि आप सिर्फ उसी पोस्ट के लिए क्वालिफाई हो गए, तो फिर आपको वो पोस्ट नहीं दिया जाएगा क्योंकि आपने उसे प्रेफरेंस के रूप में नहीं भरा था। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और यदि आपने मान लीजिए 10 प्रेफरेंस दिया, उसमें से आप 9 जगह क्वालिफाई हो गए, तो आपने फर्स्ट प्रेफरेंस क्या दिया था उसके हिसाब से फिर आपको अलॉट होगा वो डिपार्टमेंट और वो पोस्ट जो आपने भरा होगा। तो इस वजह से Post Preference भरवाया जाता है। और यहाँ पर MTS और हवलदार के अलग अलग कट ऑफ होते हैं, साथ ही साथ रीजन वाइज स्टेट वाइज भी कट ऑफ अलग होता है। जैसे MTS यूपी का अलग कट ऑफ होगा, बिहार का अलग कट ऑफ होगा, ऐसे ही हवलदार लखनऊ वाला जो रीजन है उसका अलग कट ऑफ होगा और कोई दूसरा रीजन है उसका अलग कट ऑफ होगा। तो सबका कट ऑफ अलग होता है। इस वजह से आपको ये सारे बॉक्सेस फिल कर देने चाहिए, इसे खाली छोड़ना मेरे हिसाब से सही डिसीजन नहीं होगा। प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बारे में यदि आपको जानना है तो इस पर मैं नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्दी कराऊंगा। देख सकते हैं मेरे पास 2023 वाला ये पीडीएफ है जिसमें MTS और हवलदार के पद आए थे। हालांकि पिछली बार सीटें काफ़ी कम थी। देख सकते हैं यहाँ पर 1788 सीटें ही थी MTS और हवलदार मिलाकर, उस वजह से कट ऑफ पिछली बार काफ़ी ज़्यादा गया था। लेकिन मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अलग अलग स्टेट वाइज MTS का कट ऑफ दिया गया है, सबका कट ऑफ अलग होता है। फिर ऐसे ही आपको हवलदार का भी कट ऑफ देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पर रीजन वाइज और डिपार्टमेंट वाइज भी। तो यदि आपको ये चाहिए पीडीएफ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने का लिंक दिया गया है, पिन कमेंट में भी मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, तो आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं बड़े ही आसानी से। और आप कहेंगे तो मैं कट ऑफ पर एक अलग से पूरा डिटेल वीडियो बना दूंगा। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसके अलावा आपके कोई और डाउट हो, सवाल हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.